Ek Bharat Shreshtha Bharat इस कार्यक्रम में आज आप सुनेंगे lepcha जनजाति के पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र। इस विषय पर श्री Mickma Tshering Lepcha और श्री पार्थो शील से हुई बातचीत का दूसरा और अंतिम भाग। मिकमा जी, अब मैं आपसे पुंथोंग से जुड़ी हुई उस लोक कथा के बारे में जानना चाहूंगी जिसका जिक्र पार्थो शील ने पहले किया था।
जो पार्थो ने बोला जैसे कि कैसे डिस्कवर हुआ, मेरी एंड का जो स्टोरी है ये थोड़ा मिथिकल है। ये एक कहानी में भी सुनते आए हैं कि मामा जो भांजा होता है उसको बहुत डांटता है, ऐसा किया करते थे, उस हाँ शासन बहुत कड़ा था।
मतलब बहुत शासन करता था। दो सौ दो सौ।
वो जो भांजा था वो उसका एनिमल्स जो कैटल्स है उसको देखभाल करता था, उसको खाने को भी अच्छा नहीं मिलते थे, सदा टाइम वो बहुत दुखी महसूस करता था। लेकिन वो जो जानवर के प्रति जो प्यार है वो जो लड़के के पास में, इसी प्यार को देख के और उसका दुख को देख के नरोक्रम जो बोलता है, हम लोग गॉड ऑफ music बोलता है, डेइटीज ऑफ music बोलता है, वो प्रकट होके आया और उससे पूछा तुमको क्या चाहिए, कुछ मांग लो हमसे तो हम देने को तैयार है। लड़के ने कुछ नहीं मांगा, उसके दिमाग में ही नहीं था कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए। लेकिन नरोक्रम के पास में ये जो पुंतोंग है ये देखा और उसने ये मांगा, तो नरोक्रम ने बेझिझक से उसको ये दिया, पुंतोंग दिया और बोला कि अच्छे तरह से दिल से सीखो, इससे दिल से बजाओ। ऐसे टाइम बीतते गए, लड़का वो जो बांजा था वो बहुत अच्छे से बजाने लगा। तो एक बार तो ऐसे ही पुंतोंग लेके हाथ में लेके और सो गया वो पैर के नीचे। एक कौवा आया, उसे चुरा के ले गया ये फ्लूट को। तो लड़का जब नींद से जागे, उसके हाथ में ये नहीं था, वो ढूंढते ढूंढते चले गए वो कौवे के पीछे में। और अंत में जब वो पहुंचा कि ये किसके हाथ में है अभी पुंतोंग, वो देखा कि एक सांप का जो राजा होता है, आप लोग नाग कहता है ना, नाग राजा, ऐसे नाग एक बैठा था। तो वो बोला कि ये फ्लूट मेरा है, हमको दे दो, नरोक्रम से हमको गिफ्ट मिला है तो हमको ये वापस लौटा दो बोला। सर्पा बोला नहीं, ये तो एक कौवा आया था, उसके जान के ये बाजी खेल के हार के गए हैं ये, तो हम कैसे आपको देंगे। Snakes are literally believe that it's cold blooded, cold hearted. लेकिन लड़का बहुत इंसिस्ट करता रहा और सर्पा का जो राजा है उसने भी फील किया कि इसमें कुछ है, इसमें ये लड़का के साथ कुछ रिलेटेड है। तो सर्पा जो राजा था वो बोला कि चलो देंगे आपको, लेकिन मेरा दिल जीत के दिखाओ, ऐसा बोला। वो लड़का सोचा कि क्या करूं, तब तो एक आइडिया आया उसको। वो बोला कि एक मिनट के लिए मुझे ये फ्लूट दे दो, आपको हम वापस करेंगे ताकि हम आपका दिल जीतने की कोशिश करेंगे। तो बेझिझक से तो जो राजा था वो उसको वापस दे दिया और आंख बंद करके लड़का ने जो मेलोडी जो बजाया, इसमें धुन बजाया, बोलता है कि सर्पा का जो राजा है वो रोने लगा था, आंख से आंसू टपकने लगा। तो समझ गए कि हाँ ठीक है, ये इसी का चीज़ है। देने के वक्त में वो बोला ठीक है ले जाओ, ये तुम्हारा है, तुम्हारे साथ में होना चाहिए। और एक चीज़ भी प्रॉमिस किया, अगर तुमको कोई भी दिल में दुख और कोई काम जो बार बार अटक रहा है, ऐसे हो गया अगर आपके ज़िंदगी में, तो सुबह जब ये जो मुर्गा का जो डाक होता है वो,
बांग जो मांग।
बांग जिसको बोलते हैं।
हाँ, वो होने से पहले मुंह हाथ सब धो के साफ होके मुझे याद करके इसे बजाओ। अगर आप सच्चे दिल से हमको याद कर रहे हैं तो हम आएंगे, मतलब आपका सारे मनोकामनाएं जो है पूरा करेंगे। ये एक मिथिकल जो स्टोरी में जो एक स्टोरी बांडित है, this is one end of a story and how it was discovered that is another end of a story. So we हमारे साथ में है ये काफ़ी सारे स्टोरीज है।
अभी मैं देख रहा हूँ आपके पास एक वो पड़ा हुआ है वाद्य यंत्र जिसमें एक सिंग जैसा कुछ लगा हुआ है, वो क्या है उसके बारे में भी बता दीजिए।
ये भी एक फार्मिंग के रिलेटेड और हंटिंग के टाइम में भी ये यूज़ होता है। इसे भी एनिमल्स को भगाने के लिए यूज़ करता है। इसे अभी हम लोग तो कंगलिंग बोलता है। कंगलिंग जैसे कि लामा लोग भी यूज़ करता है। कंगलिंग बोन से बना होता है, लकड़ी से बना होता है, कपर से बना होता है और एक ये बांस और सींग से जुड़ के
कॉपर से बना। ये बाफेलो
जी किस चीज़?
बना।
हॉर्न है, बाफेलो
हाँ हाँ
बफेलो मतलब भैंस का।
भैंस का सींग है।
जी।
पैडी फील्ड में यह बंदर वगैरह आता है,
जी जी जी।
हाँ हाँ
उसको थोड़ा डरावना साउंड इसमें निकलता है।
हम्म हम्म हम्म,
ऐसे भगाते थे
जी।
जी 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 जी।
जानवर लोगों को।
मिकमा जी, ये जो वाद्य यंत्र आपने अभी हाथों में अपने दिया है हम लोगों से बातें करते करते, इसके बारे में बताइए ना, इसका नाम क्या है?
इसको निब्रियोक प्लीट जो कहता है, डबल बैरियल जो होता है, इसका साउंड का मैकेनिज्म भी थोड़ा अलग है।
थोड़ा अलग।
अभी ये जो बनाने वाला आदमी नहीं है इसमें, तो अभी पार्थो भाई जो बनाया है वो खुद रिसर्च करके देख के, क्योंकि ये खुद बांसुरी बनाता है तो उसको बहुत आइडिया होता है। पार्थो भाई ने ये जो बहुत अच्छा बनाया, हम सुने भी है ये इंस्ट्रूमेंट को, बहुत अच्छा है।
जैसे मैंने इंटरनेट पे, अभी तो इंटरनेट ही जरिया है, लाइब्रेरी में सर्च करके देखा, उसमें फ्लूट को लगभग चार तरीके से हम लोग उसको डिवाइड कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
कैसे करके उसको बजाया जाता है, ये एक तरीका हुआ।
जी।
दूसरा तरीका कैसे वो साउंड प्रोड्यूस करता है, तीसरा है कैसे उसको प्ले करता है, और चौथा है क्या-क्या स्वर साउंड वो निकलता है उससे। तो इसमें सिक्स होल करके दोनों बैरल में टोटल ट्वेल्व होल्स, और इसका जो मैकेनिज्म है साउंड प्रोड्यूस करने का ये काफी यूनिक है। मतलब उतना पुराना टाइम में ये जो इन्वेंट किया lepcha कम्युनिटी का जो लोगों ने, उस टाइम कितना दिमाग उसमें लगा था। इस सेम टाइप का जो साउंड प्रोड्यूसिंग टेक्निक है वो हम देख सकते हैं अमेरिका में। एक नेटिव अमेरिकन ट्राइब्स है, उन लोगों का ये जो फ्लूट है ये भी डबल बैरल फ्लूट है। इसका साउंड प्रोड्यूसिंग टेक्निक और निब्रक का जो साउंड प्रोड्यूसिंग टेक्निक लगभग एक है। ये साउंड के हिसाब से हम देखेंगे तो लगभग पुंतोंग के नजदीक आएगा इसका साउंड। और एक फ्लूट है जो जापानीज साकुहाची, इसका जो माउथ पीस है ये हॉर्न से बना हुआ है, गोल्ड का भी होता है, लेकिन इसका साउंड भी लगभग पुंतोंग पलित का है, क्योंकि ये क्रोमैटिकली ये डेवलप हो रहा है, डेवलप किया जापानीज लोगों ने।
जी। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
फिर चाइना में इतना सारा इंस्ट्रूमेंट है, मैं इसका थोड़ा साकुहाची सुनाता हूँ। अब देखिए पुंतोंग का साउंड और इसका अलग से समझ नहीं पाएंगे,
बहुत सम, जी जी, काफी
हम्म, हम्म।
तो काफी समानता है।
समानताएं हैं।
अभी आते हैं मेन चीज में, जो निब्रक पालित है ये काफी यूनिक है। अभी ये बनाने वाला भी शायद एक दो आदमी होगा, एक कम्युनिटी में एक दो आदमी बनाने वाला मतलब तो खत्म ही हो गया।
नहीं। जी, जी।
हमको तो पता नहीं है।
अभी दादा lepcha कम्युनिटी से है, दादा को पता नहीं है कोई कौन बनाता है।
जी, जी, जी।
भाई मैंने बनाया, सबने इसको एक्सेप्ट किया कि हाँ हुआ, इसलिए मैं तो इस कम्युनिटी का आभार हूँ। और मैं थोड़ा बजा के सुनाता हूँ इसका। इसमें टोटल कहा जाता था ट्वेल्व रागा बाजता था। उस ट्वेल्व रागा का जो एग्जिस्टेंस है अभी नहीं मिल रहा है, तो मैंने वो भी कोशिश कर रहा हूँ कैसे ये ट्वेल्व रागा जो है उसको ढूंढा जाए या ऐसा हो सकता है कि नहीं ऐसा करके। तो इसका बेसिक जो साउंड है वो मैं सुनाता हूँ। एक साइड हम बंद करके दूसरा साइड करेंगे तो इसके साथ दूसरा एक इंस्ट्रूमेंट का सिमिलरिटीज होता है जो राजस्थानी folk music में हम लोग देखते हैं, जिसको अलगोजा कहते हैं।
जी।
और, और एक चीज, जस्ट sikkim के थोड़ा नीचे हम जाएंगे डुअर्स के तरफ, उधर संताल आदिवासी हम जाएंगे, बीरभूम, बांकुरा, इवन हम छत्तीसगढ़,
हम्म, हम्म। जी, जी।
जी।
झारखंड, संताल आदिवासी का एक फ्लूट है जिसका नाम है जोरबाशी कहते हैं या मोहू भी कहते हैं। जोर इसलिए कहते हैं कि एक में गोंग देता है, मतलब एक कंटिन्यू साउंड निकलता है, और एक में फिंगरिंग होता है, गोंग करके निकलता है, वो ऐसा मूकबाशी, उसको मोहबी कहता है, क्योंकि मोहबी का जो मधुमक्खी उसका साउंड के साथ थोड़ा ये होता है।
एक सिंगल नोट देता है। हाँ हाँ।
ये एक यूनिक इंस्ट्रूमेंट है। और दूसरा और एक इंस्ट्रूमेंट है, इसको ग्याम पलित कहते हैं।
राइट हैंडेड, राइट।
ग्याम का मतलब है राइट, ये लेफ्ट में बजा नहीं सकते।
नहीं सकते।
और इसका भी जो साउंड प्रोड्यूसिंग टेक्निक है ये निब्रक पलित का जैसा ही है, लेकिन जो प्लेइंग टेक्निक है वो पुंतोंग पलित जैसा है। तो इसका भी थोड़ा मैं सुनाता हूँ बजा के।
पार्थो जी, इस कार्यक्रम के जरिए हमारे सुनने वालों को lepcha जनजाति के पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्रों के बारे में इतनी अच्छी जानकारियां मिल रही हैं और साथ ही आप इन वाद्य यंत्रों के साथ दूसरे राज्यों में जो वाद्य यंत्र हैं उनमें कौन सी समानताएं हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, वो भी बहुत अच्छे तरीके से आप समझा रहे हैं। तो अब आप जिस वाद्य यंत्र के बारे में हमें बताने जा रहे हैं उसका नाम क्या है? Mickma जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी।
ये तुंगबुक जो है ऑलमोस्ट एवरी ओकेजन कोई भी तरह के ये जो lepcha संगीत में इसे यूज करते हैं।
जी।
एक artist का जैसे कि अकम्पनिंग इंस्ट्रूमेंट जो होता है तुंगबुक होता है। अगर आपको पंतोंग नहीं आया, निब्रियोक नहीं आते हैं, सत्संग नहीं आते हैं, लेकिन ये पकड़ के बैठता है ये। ये जो एक है गाना, ये है तंदोंग पर्वत का जो पूजा करते हैं हम लोग, क्योंकि ये एक ऐसा लोक कथा है जो lepcha के साथ में बहुत दिल से जुड़ा है। इसमें तीस्ता रिवर, रंगीत रिवर जो बोलता है, हम लोग रंगियू रंगीत कहता है, और इसके साथ में परिल्ब टूटफो का भी रोल है। और at the brink of extinction Lepcha लोगों का, जब ये प्रलय जो हुआ, जल का प्रलय, तब lepcha लोग जिस तरह से बचे थे, क्रिएटर गॉड जैसे कि इदबुरुम कहता है, मदर नेचर को पूजा करके जैसे बचा, इसी के रिलेटेड का ये गाना था। ये एक त्योहार की तरह ही देखते हैं। lepcha कम्युनिटी में नमसुंग, नंबर नमसुंग होता है जो दसाई या दिवाली जैसा मनाया जाता है, मतलब न्यू ईयर का टाइप का।
जैसा होता है, जी। जी।
और दूसरा है जो हम अभी बोला तुंडोंग लोरमफा, तो ये दो चीज़ है बहुत मायने रखता है हम लोगों को। जैसे कि पुंतोंग ये सब इस टाइम में बजाते हैं। तो पुंतोंग का जो बोला हमने मिथिकल स्टोरी, उसके जस्ट ऑपोजिट में और एक इंस्ट्रूमेंट जो निब्रियोक जो अभी हमारा Partha Sil भाई ने बजाया, ये फ्लूट का पीछे में क्या है कि almost the blessing is opposite. You see, जब आप पुंतोंग बजाएंगे, दिल में जब दर्द हो, कोई मनोकामना जो पूरे नहीं हो, आप पुंतोंग बजा के भगवान को बुला के आपको ब्लेस करने के लिए बुलाते हैं।
जी।
और दूसरा ये जो निब्रियोक है, इसका कहानी में क्या सुना है कि हमने समझ में आया है कि जब आपका सब मनोकामना पूरा हो गया है, सब कुछ, आप दिल खुश है, तो देवताओं को, भगवानों को थोड़ा thank you बोलने के लिए ये चीज़ बजाते हैं।
जी। जी।
और जब निब्रियोक को बजाएंगे तब देवता लोग नहीं आता है आपको हेल्प करने के लिए, वो समझ जाता है कि आप खुश हैं। तो अभी जो पुंतोंग निब्रियोक ये सब गेस्ट को welcome करने के लिए, और बुंगथिंग जब है इन लोगों के साथ में भी ये पुंतोंग को यूज़ करके अकॉम्पेन करता है। पहले समय में ये इसे जैसे कि नदी है पार कर नहीं सकते, तो आपको मैसेज भेजना है, आज मेरे घर में पूजा है, तो पुंतोंग की धुन के सहारे से आप मैसेज भेज
जी।
संदेश
सकते। तो ऐसे भी बहुत चीज़ है। इसी चीज़ इवॉल्व होके अभी ये जो हमारा lepcha का त्यौहार जो भी ओकेजन है इसे यूज़ करते हैं हम लोग।
ये जो बांसनुमा जो इंस्ट्रूमेंट है, जरा इसके बारे में भी परिचय करवा दीजिए कि क्या है ये।
जैसे कि ये इसको बंगो, बंगो कहता है।
कहते हैं, या रमदुंग भी कहते हैं,
लामा लोग जो गुम्पा वगैरह में यूज करता है बो करके ना,
जी।
जी,
तो उसे रखदुंग कहता है। रखदुंग का मतलब रख जो होता है वो, वो लाल वाला जो मेटल होता है वो कपर का बना है, तो रख उसे कहता है।
जी।
तो रख दूंग मतलब उसका साउंड निकालना, दूंग का जो साउंड निकालता है रामदुंग, तो इसे बांगो भी कहता है।
रमदुंग।
इसका यूज, अ, हमारा जो लेट सोनम छेरिंग जी है उसी ने तो हमको बताया कि ये चीज़ जो है बड़ा बड़ा एनिमल जो आते हैं खेती में, जंगल में, तो उस वक्त अगर बाघ आ गया, जैसे कि भालू आ गया, तो उसको कैसे भगाएंगे, छोटा आवाज़ से तो वो डरेंगे नहीं, तो इसी का यूज होता था।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और दूसरा वो जब हंटिंग करके लौटने के टाइम साथ में कोई डियर या कुछ होता था, तो उस टाइम में क्या होता है, जो खून का एक स्मेल से भी काफी
दूसरे प-, पशु आ जाते
हम्म, हम्म।
जानवर आते थे, तो उस टाइम में भी ये कैरी किया साथ में लेके जाता था, क्योंकि वो लार्ज एनिमल को भगाने के लिए।
हम्म, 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 हम्म।
अच्छा,
और इसका साउंड थोड़ा एलिफेंट के साउंड जैसा थोड़ा होता है।
अच्छा।
ये काफी लंबा
और काफी देखने
बड़ा
था,
में भी
भी है।
हाँ, बड़ा भी है,
बड़ा भी है।
जी।
हाँ, हाँ।
ये और भी लंबा होता है, लेकिन ये बैग में कैरी करने के लिए <laughs> इसको काट के लाया।
काट के लाए।
<laughs>
<laughs>
तो इसका साउंड होता है ऐसा।
मीकमा जी, आपका एक फ्यूजन बैंड है ना सोफ्यूम, जो पुराने गीतों को नए तरीके से युवा पीढ़ी के सामने पेश करें ताकि उनका रुझान पारंपरिक संगीत के प्रति हो। तो आपके सोफ्यूम के बारे में जरा हमें बताइए।
जैसे कि अगर हम लोग लोक संगीत को देख लें, प्योरली अगर हम लोक संगीत करेंगे तो उसका सुनने वाला जो ऑडियंस है बहुत कम हो गया, क्योंकि ऐसा है कि एक folk सॉन्ग्स में एक मोनोटोनस होता है, उसी मेलोडी को रिपीट करके गाते हैं हम लोग, टॉपिक भी शायद उसी के इर्द गिर्द में रह
आजू बाजू इर्द गिर्द
जी जी।
जाता है। इससे क्या होता है कि जो हमारा यंगस्टर्स जो है उसका अभी जो music वर्ल्ड में इतना ज़्यादा मतलब इन्फ्लुएंसेस आए हैं, सब सुनते हैं, हॉलीवुड का music हो, रैप हो, R and B, house music, Bollywood बहुत सुनते हैं। इसको जब हम देखते हैं तो क्या लगता है कि इसमें एक बहुत सारे डायमेंशन जो पैदा करके ये लोग गए हैं, तो यही इंट्रीग करता है हमारे यंगस्टर्स को। तो हम सोचा क्यों नहीं है, हमारा भी folk music है, वेरी रिच है, एक ट्रेजरी जो बहुत फील्ड है, तो इसी को लेके अगर हम थोड़ा टेक्सचर्स जो है हमारा music का उसको थोड़ा फ्यूजन करके थोड़ा वेस्टर्न स्टाइल से या होगा या तो जर्नल्स का जो इन्फ्लुएंसेस लेके तो हम करेंगे, तो शायद हमको लगा कि हमारा यंगस्टर्स भी एटलीस्ट एक ही शब्द सीख लेने से भी उससे बड़ी बात मुझे कुछ नहीं है।
हम्म हम्म जी।
तो यही जो एम रख के हमने सोफ्यूम 2012 के ये इसी दौर में हम लोग लाइक माइंडेड लोग जो है वो मिल के हम लोग सोफ्यूम बनाए। अभी जो music कर रहे हैं हम लोग, हमारा खुद का ओरिजिनल भी करते हैं हम लोग। ओरिजिनल अभी रिकॉर्डिंग हो रहा है हमारा एल्बम का, तो डेब्यू एल्बम जो फर्स्ट एक होता है वो हम कर रहे हैं। अभी जितने भी कर रहे हैं हम लोग ओरिजिनल नंबर्स कर रहे हैं। तो इसमें भी हम हमने देखा है कि चलो हम music करें, इसका आउटर शेल जो है थोड़ा मेटल से इंस्पायर होके हमने कर रहे हैं, उसके अंदर में हमारा folk का भी डालो। जैसे कि अगर गिटारिंग का जो पोर्शंस है वो थोड़ा मेटल हो गया, थोड़ा हार्ड रॉक की तरह हो गया, लेकिन सिंगिंग को lepcha की तरफ रख लो।
हम्म lepcha की तरह।
मतलब एक फ्यूजन करके लोगों के अंदर और भी पहुंचने का कोशिश।
हाँ, तो ये टेक्निक हम अपना रहे हैं, देखते हैं कितना ये असर
जी जी।
जरूर, हमारी
होता है।
और ये चीज़ भी हम लोग भी जब बात करते तो वही जैसे ये निब्रक पलित हुआ, ज्ञान पलित, अभी भी ये अपना स्वर में ही बचता है।
तरफ से ये
मैं उसके ऊपर ही काम कर रहा हूँ। इसको भी हम लोगों जैसे टेम्पर्ड स्केल में जैसे होता है नॉर्मल अभी सी सी शार्प, उसके हिसाब से इसको भी कोशिश कर रहे हैं बनाने का, और जल्दी बना लेंगे।
हम्म हम्म
और ये तो कुंतंग पलित को बना भी लिया, और इसका जो मेथड है वो भी है, मैंने निकाल लिया कैसे करके इसको स्केल में बनाया जाए।
जी।
जैसे ये एफ में बनाया क्योंकि इसका डायमीटर प्लस लेंथ के साथ डिपेंड करता है कौन सी स्वर निकलेगा, तो उसके हिसाब से मेरे ये सेम पाइप था, तो सेम पाइप से मैं वो दोनों ही एफ का बनाया, एक दादा के लिए और एक मेरे लिए।
जी।
एक और इंस्ट्रूमेंट हमारे पास में है जो है कुंगथ्योल बोलता है। कुंगथ्योल ये भी एक हंटिंग वॉर से ही इवॉल्व होके आए हैं। तो अभी हम लोग इसको परकशन इंस्ट्रूमेंट के रूप में हम लोग यूज़ करते हैं। ये दो लकड़ी का पीस है तो इसका बैंग करने से आवाज़ निकलेगा। पार्थो जी वो पोपटिक थोड़ा बजाइए आप, आप उसको थेर थेर देना, हाँ, जैसे कि वन टू थ्री गो, जैसे ऐसे हम बजाते हैं इसको।
जी मिकमा सर, हम आज ये lepcha संगीत के बारे में बात करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं, तो आपसे जानना चाहेंगे कि भविष्य कैसा देखते हैं आप ये lepcha संगीत का, कहाँ देखना चाहते हैं और आगे के रास्ता क्या है इसका?
देखिए, मेरा इसमें दो तरह का एक इमोशंस और फीलिंग्स है। एक में मुझे दुख लगता है, दुख ये है कि हमारा बच्चा लोग ये इंटरेस्ट क्यों जगा नहीं पाते हैं, और खुशी का जो फीलिंग है ये होता है कि देखो कोलकाता से आया है, बंगाली लड़का है, lepcha बोल के सुना भी नहीं होगा और आके देख लो ये ये सब कर रहा है, ये तो दिल खुश करने वाला एक।
जी।
जब भी हम मेरा छोटा छोटा भाई लोगों को जब मिलते हैं, हम इसके पार्थो सिल के बारे में हम बात करते हैं, मुझे भी एक ऐसा होता है इंस्पिरेशनल जो पैदा होता है और हम एग्जाम्पल देते हैं, देखो ये कर रहा है। जब भी हमको यंग पीपल लोग जो हमारा कम्युनिटी का है कॉल करते हैं, पूछते हैं और हमसे सीखने को मांगते हैं, अगर वो लोग भी एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट कमिट करके आए तो फिफ्टी परसेंट हम कमिट करेंगे, हम हंड्रेड परसेंट जो है हम बनाने की कोशिश करेंगे। तो अगर इस तरह से काम होगा तो I see a very bright future, because this Lepcha music जो है ये in a way it's very virgin, so we need to do that. ये अगर हुआ तो समझो कि lepcha music का भी एक बड़ा फ्यूचर में इसका यूज़ का बहुत वेज देखे हैं हमने। आशा रखता है कि यंगस्टर्स लोग आगे आए, ये लोग सीखे, लाइफ का एक पार्ट बनाए इसे। और
और एक चीज़ जो होता है, कोई भी culture कम्युनिटी का सिर्फ लैंग्वेज ही उसका कम्युनिटी का मेन चीज़ नहीं होता है।
जी जी पार्थो जी आप।
लैंग्वेज एक बहुत बड़ा चीज़ है, लेकिन उसके साथ उसका नॉर्म्स और वैल्यूज जो है उसके अंदर music, डांस, उसका जो लाइफस्टाइल के साथ जुड़ा हुआ जो चीज़ है उसको भी और भी आगे लेके जाना है। क्योंकि lepcha कम्युनिटी का सेवेंटी परसेंट बोल सकते हैं, क्योंकि टोटल lepcha कम्युनिटी में सिक्सटीन टू सेवेंटीन इंस्ट्रूमेंट है, उसके अंदर नाइन इंस्ट्रूमेंट ही wind instruments है और इतना डिफरेंट टाइप का, तो इतना रिच musical instruments सब खत्म होने वाला है।
हम्म हम्म हम्म
मतलब कुछ तो हो गया और कुछ अभी जितना बचा हुआ है उसको भी और भी बढ़ाना है। तो मैं सभी मेरा lepcha भाई बहन दोस्त और sikkim के सभी लोगों को।
लोगों को।
मैं सबको कहना चाहता हूँ जो अपना जो ट्रेडिशनल जो चीज़ है उसको सब बचा के रखिए, तो हम सब एक साथ बच सकते हैं।
यही सुनेंगे तो बहुत लोग इंस्पायर होगा।
Mickma Tshering जी, Partha Sil जी, lepcha जनजाति के पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्रों की धरोहर को संजोए रखने में, उसे अक्षुण्ण बनाए रखने में आप दोनों की भूमिका, आप दोनों का योगदान वास्तव में सराहनीय है। जिस तरह से आपने कार्यक्रम का आगाज एक lepcha लोकगीत से किया था, मैं चाहूंगी कि आज इस कार्यक्रम का समापन भी आप एक lepcha लोकगीत से ही करें।
ये जो हम इंस्ट्रूमेंट पकड़ के रखे, ये सत्संग बोलते हैं। सत्संग का नाम क्यों दिए गया, ये एक स्टोरी की बात से पैदा होता है। एक सुतो बोल के आदमी था जो हंटर, lepcha कम्युनिटी में मेरे ज्ञान के हिसाब से ये है कि हम आज हंटिंग जाएंगे, हंटिंग जाते वक्त हम ये नहीं करते हैं कि चिड़िया देखा वो भी मार दिया, डियर देखा वो भी मार दिया, वो लेके आया, ऐसे नहीं करते थे। जो ड्रीम्स के थ्रू देखने का जो एक शक्ति होता है उसी के माध्यम से देख के आज हम ये ये एनिमल हंट करेंगे बोल के पूजा करके जाते हैं। हंट करने से पहले हम लोग परमिशन मांगते हैं, जंगल के जो मालिक है उससे परमिशन लेके हंट करके जाते हैं। और एनिमल हंट करने के बाद भी उसका जो मालिक है, मालिक को भी हम चढ़ावा देते हैं।
हम्म।
वो ऐसे लेके आए, ग्रीड से लेके आया, खा दिया, वो नहीं करते हैं हम लोग।
जी जी।
जो एनिमल्स का पार्ट है वो सब यूज़ करते हैं हम लोग। तो ऐसे सिस्टम से हम लोग हंटिंग करते हैं। ये ये बात हम क्यों बोल रहे हैं कि हम लोग जब हंटिंग करते थे हमारा ग्रीड के लिए नहीं करते थे, हमारे नीड्स के लिए करते थे। लेकिन बात बात में क्या हुआ कि हंटिंग करने लगा फोटो के लिए, हाथी मार लो फोटो खिंचवा, बाघ मार लो फोटो खिंचवा, ये हुआ ना, ये ग्रीड हुआ ना।
जी।
और कुछ एनिमल का अंग को काट के बेचो, इसका पैसा है, ये बोल के करते हैं। तो हमारे लोग ऐसा कभी नहीं करते, सर्वाइवल के लिए करते थे। तो सुतो एक हंटर था उसी तरह का। ये एक बार गया, वाइल्ड बोर को मारा, रात हो गया, घर लौटने में बहुत दूर था और शायद उसके हाथ में बत्ती के लिए, रास्ता देखने के लिए कुछ रोशनी का सहारा नहीं था और बहुत विंडी नाइट था। वो वाइल्ड बोर मार दिया और उसने एक पेड़ जो होता है ना, शायद कुछ होके भाग जाए क्या मालूम, काट के झोली में डाल के वो पेड़ के ऊपर रात भर वही बैठने के लिए तो वो चढ़ गया। उसने देखा कि रात में एक आदमी आया और जो मरा हुआ जो वाइल्ड बोर है ना, उसे बोल रहे थे, देखो मैंने कहा था ना तुम भटक मत जाना, ऐसा ही होगा। लेकिन वो एक लकड़ी का टुकड़ा बाँच के उसका पैर में बांध के कुछ मंत्र बोला और उस वाइल्ड बोर को लेके चला गया। वो सब देखा, उसने लिखा भी था लेकिन वो रिकॉर्डेड नहीं है। तो ऐसा है मिथिकल स्टोरीज, मतलब फोकलोर्स ऐसा ही होता है। वो पैर में जब चढ़ के बैठा था तो ऐ, के, के के करके ना वो एक रात में आवाज़ सुनाई दिया। तो वो डरने लगा, ये क्या है, कभी नहीं सुना है। सुबह इंस्पेक्ट करने के लिए वो पैर से उतरा और इंस्पेक्ट करने गया। बगल में जो था एक बैम्बू का ग्रुप था, जाके थे क्या आवाज़ कर रहा है। तो जब हवा आते हैं तो ये जो बांस, दो बांस होता है ना, ये रगड़ के जो आवाज़ निकल रहा था, उसी में से ये इंस्पायर होके उसने घर में आके ये इंस्ट्रूमेंट बनाया था।
एक दूसरे जी जी।
अभी ये जो स्टील के स्ट्रिंग्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं, अभी तो हम, हमको सुनाना है, इसका आवाज़ थोड़ा बड़ा निकालना है, तो इसीलिए स्टील के स्ट्रिंग्स अवेलेबल है, वही यूज़ करता है। लेकिन प्राचीन काल में इसका स्ट्रिंग्स भी एनिमल्स का जो वेन्स होता है ना, इंटेस्टाइन का, नेटल प्लांट का स्ट्रिंग्स, और बो के लिए एक नेपाली लोग हाथी बार बोलता है, हम लोग भौरकुंग बोलता है।
इंटेस्टाइन जी।
तो उसी का लीफ से उसको पानी में डुबो के उसको थोड़ा बाहर का जो मटेरियल्स उसे सरने देकर और उसका जो फाइबर होता है उसे निकाल के हॉर्स का टेल, ऐसा चीज़ यूज़ करके ये बो का टेक्निक निकाला। और इसका नाम सत्संग इसलिए रखा कि सुतो ने डिस्कवर किया। Later on Suto became a palace musician. So I will play a short melody in this. ये है सत्संग, इसका साउंड ऐसा होता है। रेडी? हो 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 तुसो सत्यंग्री नापका Sa sa me me te na Serong sa se che gom pa Serong sa se che gom pa Sa sa teng ri na pa Sa sa me me te na Serong sa se che gom pa Serong sa se che gom pa Serong sa se che gom pa Oh, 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 Yung la non bu sum ri pula serong bur ke te pa Shap la non bung kyong ba serong ti no bung ting pa Shap la non bung kyong ba serong ti no bung ting pa Sa sa tyang ri na ka sa sa me me te na Serong sa se che gom pa Serong sa se che gom pa Serong sa se che gom pa.
Ek Bharat Shreshtha Bharat इस कार्यक्रम में आज का विषय था lepcha जनजाति के पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र। इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए स्टूडियो में मौजूद थे श्री Mickma Tshering Lepcha और श्री पार्थो शील। आज आपने सुना इस कार्यक्रम का दूसरा और अंतिम भाग। Ek Bharat Shreshtha Bharat ये कार्यक्रम अब यहीं समाप्त होता है।